उत्तर कोरिया के बारे में जानना लोगों के लिए हमेशा कौतूहल का विषय रहा है। किम जोंग उन की सख्त नीतियों के कारण न सिर्फ वहां की खबरों से दुनिया अनजान रहती है, बल्कि देश के धार्मिक और आर्थिक हालात से भी हम बेखबर रहते हैं। हालांकि कभी-कभी उत्तर कोरिया की कुछ ऐसी खबरें सामने आती हैं जिनसे हैरान हुए बिना नहीं रहा जा सकता। ऐसा ही एक मुद्दा है किम जोंग के देश में मुस्लिम आबादी को लेकर, जिन्हें वहां उंगलियों पर गिना जा सकता है। वैसे उत्तर कोरिया में मुसलमानों की आबादी कितनी है, इसे लेकर कोई आधिकारिक डाटा तो नहीं है, लेकिन इनकी जनसंख्या का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पूरे देश में सिर्फ एक मस्जिद है, और वो भी राजधानी प्योंगयांग में स्थित ईरानी दूतावास के परिसर में। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह इकलौती मस्जिद भी कोरियाई सरकार ने नहीं बल्कि ईरान ने ही बनाई थी अपने दूतावास के कर्मचारियों के लिए। हालांकि इससे भी हैरान कर देने वाली बात यह है कि नॉर्थ कोरिया में अब हो जाएगा इस्लाम का अंत, और अभी तक बहुत लोगों ने छोड़ दिया इस्लाम धर्म। दोस्तों, दुनिया भर में यदि कहीं पर भी आतंकवाद है तो उसके पीछे इस्लाम विचारधारा का बहुत बड़ा हाथ है। इस्लाम के लोगों का मकसद होता है कि जिहाद के द्वारा धरती को इस्लामी बनाना। आतंकवाद अब किसी एक देश या प्रांत की बात नहीं रह गया है, यह अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गांठ जोड़ चुका है। पूरी दुनिया आतंकवादियों के आतंक से परेशान है। आप दुनिया की किसी भी देश में चले जाएं, आपको वहां पर मुसलमान जरूर देखने को मिल जाएंगे, सब जगह निवास कर रहे हैं। इस मजहब में सिखाया जाता है कि आप धीरे धीरे किसी राष्ट्र का हिस्सा बनो, इसके बाद वहां पर इतनी जनसंख्या बढ़ा दो कि इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों का एक बड़ा समुदाय तैयार हो जाए। जब मुस्लिम लड़कियां जवान हो जाती हैं तो उनको दूसरे धर्म के लोगों को फंसाने के लिए विवश किया जाता है, और जब दूसरे धर्म के लड़के उनके जाल में फंस जाते हैं तो उनसे इस्लाम कबूल करवा लिया जाता है, और इसके बाद धीरे धीरे पूरा राष्ट्र इस्लाम में तब्दील हो जाता है। लगातार दुनिया भर में बढ़ रहे हैं इस्लाम आतंकवाद के समर्थन में कई मुस्लिम राष्ट्र और वामपंथी ताकतें हैं। एक ओर जहां मुस्लिम मुल्कों में हिंदू, ईसाई, बौद्ध आदि अल्पसंख्यकों पर हमले करके उन्हें वहां से खदेड़ा जा रहा है, वहीं दूसरी ओर गैर मुस्लिम मुल्कों के मुस्लिम बहुल क्षेत्र में और आतंक का माहौल दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। लेकिन दोस्तों, अब यूरोप सहित अन्य मुल्क इस्लाम धर्म से जुड़ी हुई काली करतूत को समझ चुके हैं। इसीलिए अब यूरोप के कुछ देश तो ऐसे हैं जहां पर मुसलमान के जाने पर ही रोक लगा दी गई है। इसके अलावा कुछ देशों में मुसलमान के नमाज अदा करने, उनके टोपी पर रोक लगाने की मांग की जा रही है। यहां तक कि अब कुछ देशों में तो मुसलमान की धार्मिक स्थल मस्जिदों को भी गिराया जा रहा है। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आखिर तानाशाह ने उत्तर कोरिया में मुसलमान के साथ ऐसा क्या किया कि पाकिस्तान को भी रोना आ गया। उत्तर कोरिया का तानाशाह अपने देश से इस्लाम को हटाना चाहता है, इसलिए वीडियो को अंत तक पूरा देखें और इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में अभी जय श्री राम लिख दीजिए। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया एक शांति प्रधान देश है जो ऊपर में उत्तर कोरिया और पूर्व में जापान तथा पश्चिम में चीन से घिरा हुआ है, जहां की मुख्य आबादी बौद्ध और ईसाई धर्म को मानती है।
लेकिन उत्तर कोरिया के अंदर मुसलमान भी निवास करते हैं। वैसे देखा जाए तो बाकी धर्म की तुलना में उत्तर कोरिया के अंदर मुसलमान की संख्या बहुत ही कम है। उत्तर कोरिया के अंदर साल दो हज़ार तक केवल पिछहत्तर हजार के आसपास की आबादी ही थी। अगर वर्तमान समय में देखी जाए तो मुसलमान की आबादी उत्तर कोरिया के अंदर दो लाख से अधिक की हो चुकी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि उत्तर कोरिया में हर साल चार परसेंट मुसलमान यानी कि लगभग चार हजार मुसलमान उत्तर कोरिया की लड़कियों से शादी कर रहे हैं और शादी के बाद उत्तर कोरिया की लड़कियों को इस्लाम कबूल करवाया जा रहा है। उत्तर कोरिया में मुसलमानों की आबादी बढ़ने का सबसे बड़ा कारण यही है कि मुस्लिम युवकों का उत्तर कोरिया की लड़कियों के साथ शादी होना। लेकिन जिस तरह से उत्तर कोरिया के अंदर मुस्लिम आबादी बढ़ रही है, अगर उसको समय रहते हुए नहीं रोका गया तो उत्तर कोरिया को भी इस्लाम राष्ट्र बनने से कोई नहीं रोक सकता है। अब तो उत्तर कोरिया के लोग भी इस बात का मानने लग गए हैं कि कहीं मुसलमान धीरे धीरे अपनी जनसंख्या बढ़ा करके देश की शांति को भंग ना कर दें। लेकिन आप लोग तो जानते हैं कि जहां पर मुसलमान रहते हो वहां शांति तो आसपास भी नहीं रहती है। उत्तर कोरिया में भी मुसलमान ने शांति भंग करने में कसर नहीं छोड़ी है। इस्लाम में हमेशा से ही ऐसा देखने को मिला है कि दूर धर्म को नीचा गिरकर इस्लाम धर्म को ऊंचा उठाने का प्रयास किया जाता है। जैसा कि भारत के अंदर भी हिंदुओं देवी देवताओं के मंदिरों को मुसलमान के द्वारा तोड़वाकर वहां पर मस्जिद बनवा दी गई थी। जब हिंदू इसके खिलाफ प्रदर्शन करें तो यह लोग भारत के धर्मनिरपेक्षता पर ही सवाल खड़े करने लग जाते हैं। ऐसा ही उत्तर कोरिया के अंदर मुसलमान मस्जिद बनाने को लेकर हंगामा करते हुए आपको दिख जाएंगे। दोस्तों, बात करें उत्तर कोरिया के दाहिनियों डोंग में एक मस्जिद के बनने को लेकर स्थानीय लोगों और मुसलमान के बीच बहुत ज्यादा तनातनी देखने को मिली थी। मस्जिद बनने से स्थानीय उत्तर कोरिया डरे हुए थे और वह अपने घरों को छोड़ने के लिए भी तैयार थे। लेकिन इन लोगों का आरोप है कि जिस पर मस्जिद बनाई जा रही है वहां पर कुछ समय पहले तक उनकी मुस्लिम छात्र नमाज अदा किया करते थे, जिस पर कभी भी स्थानीय लोगों ने आपत्ति नहीं जताई। लेकिन जब उन लोगों ने यहां पर जमीन खरीदकर मस्जिद बनाने का प्रयास किया तो स्थानीय लोगों के द्वारा उनको रोक दिया गया। स्थानीय कोरिया लोगों का कहना है कि बीते कई वर्षों से वे लोग मुसलमानों के साथ ही रह रहे हैं और उन्हें उनसे कोई समस्या नहीं है। लेकिन उनका कहना है कि अब यहां मस्जिद बन जाने से नमाज से होने वाला शोर बढ़ जाएगा, क्योंकि मुसलमान लोग नमाज अदा करने के लिए लाउड स्पीकर का सहारा लेते हैं, जिससे आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों को बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। वहीं कुछ उत्तर कोरिया लोगों का मानना है कि अगर इस जगह पर मस्जिद बन जाती है तो वह इलाका भीड़ भाड़ वाला हो जाएगा। उत्तर कोरिया लोगों ने मस्जिद बनाए जाने को लेकर बहुत ज्यादा बवाल किया गया था, जिसके चलते वहां के जिला प्रशासन ने मस्जिद बनाने पर रोक लगा दी थी।
एक समय पर तो ऐसा ही लग रहा था कि स्थानीय लोगों की जीत हुई है, लेकिन जिला प्रशासन के आदेश को चुनौती देते हुए इसको सुप्रीम कोर्ट में ले जाया गया। वहां पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया गया कि दोबारा से मस्जिद बनाने का काम शुरू किया जाए। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आने के बाद फिर से उत्तर कोरिया के लोगों ने मस्जिद बनाने को लेकर विरोध प्रदर्शन किया था। हालांकि अभी तक मस्जिद का निर्माण कार्य पूरा नहीं हो पाया है, क्योंकि स्थानीय लोग किसी न किसी तरह से वहां मस्जिद को बनने से रोक रहे हैं। कोरिया लोग अब मस्जिद के गेट पर वाहनों को खड़ा कर रहे हैं और गली में सुअर के कटे हुए सर रख रहे हैं। यहां तक कि खुले में सुअर का मांस भी पका रहे हैं। नमाज के समय तेज आवाज में गाने भी बजाकर विरोध कर रहे हैं, ताकि मुसलमान को विवश किया जाए कि उस जगह पर मस्जिद ना बन सके। इसके अलावा स्थानीय लोग मोहल्ले में पोस्टर लगाकर भी मस्जिद निर्माण का विरोध कर रहे हैं। कोरिया लोग पोस्ट के माध्यम से यह बताने का प्रयास कर रहे हैं कि इस्लाम एक दुष्ट मजहब है जो दूसरे धर्म के लोगों के साथ अन्याय करते हैं और लोगों को मारते हैं। दरअसल उत्तर कोरिया के लोग इस्लाम को आतंकवाद का प्रतीक मानते हैं। जब भी कोई मुस्लिम महिला बुर्खा पहनकर बाहर निकलती है तो उसे सभी लोग घेर कर देखते हैं, क्योंकि बुरखे को आतंकवाद के साथ जोड़कर देखा जाता है। यही कारण है कि उत्तर कोरिया की ज्यादातर मुस्लिम महिलाएं बुर्खा पहनना पसंद करती है। लेकिन दोस्तों, अब सभी मुल्कों को मुसलमान की हकीकत का अंदाजा हो चुका है। सभी देश इस्लाम का सफाया करने में लगे हुए हैं। वैसे दोस्तों, आपका क्या मानना है? जिस तरह दुनिया भर के मुल्कों से इस्लाम धर्म को लेकर जो खबरें सामने आ रही हैं, उसको देखते हुए ऐसा नहीं लग रहा है कि बहुत जल्द इस्लाम का अंत होने वाला है और sanatan dharm का डंका बजाने वाला है? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें।